फ्रेंड्स, क्लास एट्थ के chapter number four tribal dikhus and the vision of a golden age में आपका स्वागत है। हिस्ट्री के हम तीन चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, ये हमारा फोर्थ चैप्टर है। इस चैप्टर को बहुत ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये चैप्टर थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगता है लोगों को, पर यह है बहुत सरल। सबसे पहले इसमें शुरुआत होती है कि बिरसा मुंडा करके एक व्यक्ति था। Birsa was born in a family of Mundas. ये मुंडा फैमिली में जन्म हुआ था। मुंडा फैमिली एक ट्राइबल ग्रुप है जो छोटा नागपुर में रहती थी और उसके जो फॉलोअर्स थे, मतलब उसने एक आंदोलन चलाया था ब्रिटिश के विरुद्ध, अंग्रेज़ों के विरुद्ध। उनमें दूसरे ट्राइबल, दूसरे रीजन के भी शामिल हो गए थे, जिसमें संथाल और ओरान्स भी शामिल थे। और ये लोग क्या थे, जब ब्रिटिश रूल इंडिया में आया तो उससे न केवल गांव के लोगों को, शहर के लोगों को, बल्कि जंगल में रहने वाले इन आदिवासियों को, ट्राइबल ग्रुप को भी क्या परेशानी हुई, इस चैप्टर में हम उसके बारे में पढ़ेंगे। ये लिखा हुआ है, all of them in different ways were unhappy with the changes they were experiencing and the problem they were facing under British rule. Their familiar ways of life seemed to be disappearing, their livelihood were under threat and their religion appeared to be in danger. तो ये सब इनके साथ हो रहा था कि जो ये लोग ट्राइबल लोग थे, इनकी जो ज़िंदगी थी वो बहुत प्रभावित हुई ब्रिटिश रूल्स से, और उनमें क्या-क्या प्रभाव पड़ा ये चैप्टर यही डील करता है कि कौन सी प्रॉब्लम थी जिसके लिए बिरसा मुंडा को खड़ा होना पड़ा और किनको ये लोग दिखूस कहते थे। ये लोग दिखूस कहते थे, दिखूस का मतलब बुरे व्यक्ति होता है और या राक्षस होता है। और under the British tribal life कैसे चेंज हुई, हम इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले ट्राइबल सोसाइटीज़ के बारे में देखेंगे कि ये सोसाइटीज़ फॉरेस्ट में रहती थी, इनके खुद के रिचुअल्स और कस्टम होते थे जो बाकी लोगों से अलग थे, जो ब्राह्मण लोगों ने उस ज़माने में डाले हुए थे समाज में नियम, उनसे इनके नियम अलग थे। और उनके जातियों में शार्प कास्ट डिवीज़न नहीं था। उनकी जो लाइफ थी वो जंगल में एक अलग तरह की ज़िंदगी थी, उनके अलग रीति रिवाज थे। और आज भी आप देख सकते हैं कई ऐसे ट्राइबल हैं जिनकी ज़िंदगी हमारी ज़िंदगी से अलग है। तो ये लोग वैरायटी ऑफ एक्टिविटीज़ करते थे। जैसे इनकी सबसे फेमस एक्टिविटी है जो आपको बहुत ध्यान से पढ़नी है वो है शिफ्टिंग कल्टीवेशन, या इसे जूम कल्टीवेशन भी कहा जाता है।
इसमें क्या होता था, this was done on small patches of land mostly in forest. ये क्या होता था, फॉरेस्ट में किया जाता था। The cultivator cut the tree top to allow sunlight to reach the ground and burn the vegetation on the land to clear it for cultivation. ये क्या करते थे, फॉरेस्ट में छोटे मोटे पैच, पैच ऑफ लैंड को लेते थे और उसके आसपास के ट्रीज़ को साफ़ कर देते थे और उस जगह पर जो भी झाड़ियाँ वाड़ियाँ होती थी उनमें आग लगा देते थे और जो ऐश होती थी उसको क्या करते थे, ज़मीन में फैला देते थे ताकि जो मिट्टी है उसकी फर्टिलिटी बढ़ जाए, क्योंकि जो लकड़ी जलती है उसमें पोटाश होता है और पोटेशियम से जो होती है वो मिट्टी की उर्वरता बढ़ जाती है। और इस तरह से वो क्या करते थे, उस लैंड को तैयार करते थे और फिर उसमें क्या करते थे, अनाज को बोते थे या जो ग्रेन के सीड है उनको बोते थे, सो करते थे। और इस तरह से क्या होता था, वो अपनी कल्टीवेशन किया करते थे। आप देख सकते हैं इस तरह से जंगल के बीच में वो कल्टीवेशन किया करते थे। तो ये उनका मेन तरीका था अनाज को उगाने का या फूड को उगाने का। दूसरा था कि कुछ लोग हंटर गैदरर थे। हंटर गैदरर मतलब होता है कि जो शिकारी थे। They in many region tribal groups lived by hunting animal and gathering forest produce. ये लोग फॉरेस्ट प्रोड्यूस को गैदर करते थे और वो फॉरेस्ट को एसेंशियल मानते थे सरा-, सर्वाइवल के लिए या उनकी ज़िंदगी के लिए, जीने के लिए। खोंड्स जो एक ऐसी कम्युनिटी थी जो उड़ीसा में रहती थी और वो कलेक्ट करते थे फ्रूट फॉरेस्ट से। ये देखिए महुआ के फ्रूट दिए हुए हैं, ये लोग ये बहुत कलेक्ट करते हैं और ये पत्तियाँ कलेक्ट कर रही हैं और उनसे वो पत्तल बना के बेचते हैं। Some of them did odd jobs in village carrying loads and building roads. कुछ जो है वो पार्ट, अ, बिल्डिंग, रोड बिल्डिंग का काम करते थे और कुछ जो है पीजेंट और फार्मर्स के फील्ड में लेबर का काम करते थे। तो इस तरह से इनकी ज़िंदगी जो थी बहुत अधिक फॉरेस्ट पर डिपेंड थी और ये फॉरेस्ट को अपना निजी लैंड मानते थे। वो ये मानते थे कि हम ही यहाँ के मालिक हैं। अब देयर थिंकिंग, इन लोगों की थिंकिंग क्या थी? Baiga saw themselves as people of forest, ये अपने आप को पीपल ऑफ फॉरेस्ट मानते थे। Who could only live on produce of the forest. कई ऐसी जनजातियाँ जो ये मानती थी, जैसे बैगा लोग हैं, ये मानते थे कि हम तो सिर्फ फॉरेस्ट के प्रोड्यूस मतलब फॉरेस्ट से जो भी मिलता है, जैसे फल मिलते हैं, जड़ी बूटियाँ मिलती हैं, तो वो उसी से अपना जीवन यापन करते थे। और it was below the dignity of Baiga to become a labourer, और ये किसी भी हालत में लेबरर बनना नहीं चाहते थे।
अब कुछ ट्राइबल ग्रुप हैं इंडिया की जो आपके बुक में दी गई हैं, जिनको आप देख सकते हैं कौन-कौन सी ट्राइबल ग्रुप हैं और कौन-कौन सी जातियाँ, जनजातियाँ हैं और वो कहाँ-कहाँ हैं। तो ये ट्राइबल ग्रुप जो होते थे ये अपने कुछ चीज़ों की ज़रूरतों के लिए, जैसे मान लीजिए इन्हें नमक चाहिए या इन्हें शक्कर चाहिए, तो इसके लिए ये क्या करते थे कि जो जंगल से प्रोड्यूस होता था उसको ये बेच देते थे और ये ट्रेडर्स और मनी लेंडर पर डिपेंड करते थे। ट्रेडर मतलब व्यापारी और मनी लेंडर मतलब पैसा उधार देने वाले। Traders came around with things for sale. Traders जो होते थे, व्यापारी थे, वो चीज़ें लेकर के सेल करने के लिए आते थे और मनी लेंडर उनको लोन देते थे, परंतु वो इतना अधिक इंटरेस्ट लेते थे लोन में, it was usually very high. तो इसीलिए ट्राइबल जो थे, market commerce often meant debt and poverty. तो ट्राइबल्स के लिए इसका ये मतलब था कि यदि वो मार्केट में कुछ भी ले रहे हैं या मार्केट से ज़्यादा सामान ले रहे हैं तो वो या तो डेप्ट में आ जाएंगे, डेट माने होता है ऋण, किसी से उधार लेना, और गरीबी में हो जाएंगे। तो इसीलिए वो मनी लेंडर और ट्रेडर को ईविल आउटसाइडर देखते थे और अपनी भाषा में उन्हें दिखू कहते थे। अपने लेसन का नाम यही है। फिर कुछ जो थे वो हर्ड करते थे एनिमल्स को। ये लोग हर्डिंग और रेयरिंग करते थे। ये पेस्ट्रोलाइट्स थे। पेस्ट्रोलाइट्स का मतलब होता है जो जंगल में अपने जानवरों को चराने ले जाते हैं। और कुछ लोगों ने सेटल्ड कल्टीवेशन कर लिया था, मतलब कहीं एक जगह स्थिर होकर के वो लोग खेती करने लगे थे और ईयर आफ्टर ईयर वो ऐसा काम करते थे। और कुछ जो लोग थे जनजाति, उनके कबीले बहुत बड़े थे, तो उन लोगों ने पावर गेन कर लिया था, वो चीफ बन गए थे। और ये क्या करते थे कि वो रेंट में देने लगे लोगों को लैंड, उनके ही लोगों को, कि आप खेती करिए, ज़मींदार टाइप ये रहने लगे थे। लेकिन जैसे ही ब्रिटिश का रूल आया, ब्रिटिश के ऑफिसर्स जो थे वो इनको सिविलाइज्ड मानते थे, जो लोग सेटल्ड थे उनको, गोंड और संथाल को। लेकिन शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स और जो फॉरेस्ट में रहते थे उनको जो है वो जनरली वाइल्ड और सैवेज मानते थे। तो ये क्वेश्चन आता है कि भाई ब्रिटिश क्या मानते थे इन लोगों को, तो इन लोगों को वो जनरली जंगली मानते थे, सैवेज मानते थे। और ये चाहते थे कि ये लोग सेटल्ड हो जाएं, क्योंकि ब्रिटिश के लिए बड़ा डिफ़िकल्ट होता था कि टैक्स कैसे वसूल करें। तो इन लोगों ने क्या किए, कुछ कॉलोनियल रूल बनाए। कॉलोनियल रूल का मतलब होता है ब्रिटिश रूल।
तो जब उन्होंने रूल बनाए तो उनके रूल से क्या हुआ, इनकी ज़िंदगी में बहुत प्रभाव पड़ा, अफेक्ट पड़ा। तो नंबर वन क्या अफेक्ट पड़ा? Before the arrival of British many areas tribal chief are important people. जो इनके एरियाज थे उनमें ट्राइबल के जो चीफ थे, ट्राइबल के जो सरदार थे वो मुख्य थे। उनके कुछ इकोनॉमिक पावर थे और एडमिनिस्ट्रेशन के पावर थे और उनकी खुद की पुलिस थी और कई रूल लैंड के वो खुद डिसाइड करते थे। लेकिन जैसे ही ब्रिटिश रूल आया, अंडर ब्रिटिश रूल, तो जो इनके फंक्शन और पावर थे ट्राइबल चीफ के वो बहुत ज़्यादा चेंज हो गए, कंसिडरेबली चेंज हो गए। और उनको ये अलाउ तो किया उन्होंने कि वो अपने लैंड टाइटल्स या जो उनको सरदार कहा जा रहा है या जहाँ का सरदार माना जा रहा है वो वहाँ के सरदार तो रहेंगे, परंतु उन्होंने बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटिव पावर खो दिए और उनको ब्रिटिश रूल्स के को फॉलो करने के लिए कहा गया और उन्हें कहा गया कि वो ब्रिटिश को पे ट्रिब्यूट करें, मतलब टैक्स दें और डिसिप्लिन में रहें। जब ब्रिटिश लोग आएँ उनको ज़्यादा अहमियत दें। तो इस तरह से उन्होंने अपनी अथॉरिटी को खो दिया जो पहले उनके पास थी और वो अपने ट्रेडिशनल फंक्शंस को फुलफ़िल करने में असफल होने लगे। तो इस तरह से ब्रिटिश रूल ने सबसे पहले तो जो चीफ थे या जो सरदार थे उनको प्रभावित किया। उसके बाद जो शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स थे, जैसे अपन ने बताया कि जो जंगलों को जला के छोटे-मोटे भाग को और वहाँ पर खेती करते थे, उनके पास फिक्स्ड लैंड नहीं थे। तो दे वांटेड, जो ब्रिटिश चाहते थे कि वो पीजेंट कल्टीवेटर बन जाए ताकि उनके ऊपर इजी हो जाए। ये लिखा है settled peasant were easier to control and administrator than people who were always on move. British also wanted regular revenue source for the state. British चाहते थे, अंग्रेज चाहते थे कि भाई ये जहाँ पे भी खेती करें तो हमें टैक्स दें। लेकिन शिफ्टिंग कल्टीवेटर्स के साथ जो जगह जगह झूम खे-, खेती करते थे या शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते थे, उनसे टैक्स लेना ब्रिटिश के लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो गया था। तो उन्होंने लैंड सेटलमेंट यूज़ किया, उन्होंने मेज़र किया लैंड को और हर व्यक्ति को एक फिक्स रेवेन्यू कर दिया, एक फिक्स टैक्स कर दिया, जिससे क्या है, और कुछ लोगों को लैंड ओनर बना दिया, कुछ को टेनेंट बनाया, मतलब उनको रेंट पे जो है ज़मीन दी। इस तरह से क्या हुआ, झूम कल्टीवेशन वालों को बहुत दिक्कत हुई। लेकिन ब्रिटिश लोगों के लिए झूम कल्टीवेटर्स को हर जगह सेट करना मुश्किल था, कई बहुत बड़े जंगल थे। तो कई जगह पर क्या हुआ, झूम कल्टीवेटर्स जो थे उन लोगों ने, उन लोगों के लिए उपजाऊ ज़मीन का मिलना बहुत मुश्किल था। जैसे ब्रिटिश चाहते थे कि भाई इनको कोई ज़मीन दे दी जाए तो जो भी ज़मीन उनको दी गई उसमें उपज ही नहीं होती थी, उसमें फ़सल ही नहीं होती थी। So the jhum cultivator in North East India insisted on continuing their traditional practice. तो नॉर्थ ईस्ट में उन्होंने जो ट्राइबल थे उन लोगों ने कहा कि नहीं, हम तो अपनी पुरानी प्रैक्टिस या पुराना जो पद्धति वही करेंगे। जब ब्रिटिश ने देखा कि बहुत अधिक प्रोटेस्ट हो रहा है, facing wide spread protest, British had to ultimately allow them to right to carry the shifting cultivation in some part of the forest. तो इस प्रकार से कुछ जगह पर ब्रिटिश को झुकना पड़ा और उनको शिफ्टिंग कल्टीवेशन का की बात माननी पड़ी। फिर तीसरी बात है फॉरेस्ट लॉ और उनका क्या प्रभाव पड़ा। तो फॉरेस्ट पर ब्रिटिश ने अपना कंट्रोल बढ़ा दिया और कुछ फॉरेस्ट को उन्होंने रिजर्व फॉरेस्ट घोषित कर दिया और यह कह दिया कि वहाँ के लोग वहाँ रह नहीं पाएँगे, ना वो वहाँ झूम कल्टीवेशन कर पाएँगे, ना फ्रूट को कलेक्ट करेंगे और ना ही वहाँ एनिमल को हंट करेंगे। तो बहुत सारे लोगों को जंगल छोड़ के जाना पड़ा। पर इससे ब्रिटिश लोगों को, अंग्रेज़ लोगों को एक दिक्कत हो गई कि उनको जंगल की कटाई करवानी पड़ती थी रेलवे की लाइन बिछाने के लिए। जो रेलवे की लाइन होती थी उसके नीचे रेलवे स्लीपर्स लगते थे। रेलवे स्लीपर्स का मतलब होता है उस समय लकड़ी से बनाए जाते थे, उनके ऊपर रेल की पटरी रखी जाती थी। तो साल के वृक्षों को काटने के लिए उनको ऐसे लोगों की ज़रूरत थी। तो उन्होंने कई जगह क्या किया, फॉरेस्ट विलेज की स्थापना की। ये लिखा हुआ है, in many region the forest department establish forest villages to ensure a regular supply of cheap labour for cutting logs for railway sleepers. तो ब्रिटिश लोगों की इन नीतियों की वजह से कई लोगों ने रिवोल्ट किया और ऐसा ही सोंगराम सांगमा करके जो रिवोल्ट था वो 1906 में हुआ और फॉरेस्ट सत्याग्रह 1930 में सेंट्रल प्रोविंसेस मतलब मध्य क्षेत्र में हुआ। फिर इसी प्रकार प्रॉब्लम हुई ट्रेड वालों के साथ। ट्रेडर्स भी क्या करते थे, इन लोगों को बहुत बेवकूफ़ बनाते थे, ट्राइबल लोगों को। उस ज़माने में यूरोप में यहाँ का सिल्क बिकता था और आपको पता होना चाहिए कि जो सिल्क होता है वो ककून से बनता है, आपको आपने पहले पढ़ा होगा। तो ये लोग क्या करते थे, ब्रिटिश ऑफिशियल ये ट्राइबल लोगों से ककून को खरीदते थे। खासकर ये हज़ारीबाग करके एक जगह है, वहाँ पर वो लोग तीन या चार रुपए देते थे हज़ार ककून के और फिर उनको फाइव टाइम्स ज़्यादा प्राइस करके बाहर बेचते थे। तो बहुत अधिक प्रॉफिट उनको होता था। जब बाद में ट्राइबल लोगों को पता चला कि इसकी ओरिजिनल कीमत बाहर कितनी है तो उन लोगों ने उससे बहुत बुरा लगा और फिर उन लोगों ने क्या किया, इन लोगों को वो एनिमी मानने लगे ट्रेडर्स और मनी लेंडर को, क्योंकि उन्हें समझ में आने लगा कि ये लोग उनका एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं या शोषण कर रहे हैं।
अब बहुत सारे जो ट्राइबल थे, जो मतलब जनजाति लोग थे, जो जंगलों में रहते थे, वो सर्च फॉर वर्क के लिए इधर उधर जाने लगे और बहुत सारी जगह प्लांटेशन वर्क के लिए, प्लांटेशन मतलब होता है जैसे कॉफ़ी के बागान, केले के बागान बनाना, बहुत बड़े गार्डन बनाना, तो उनके लिए जो है इनको भर्ती किया जाने लगा और माइनिंग के लिए भर्ती किया जाने लगा। माइनिंग मतलब होता है उस ज़माने में धरती के, अभी भी धरती के अंदर जो है कई जगहों पर कोयला पाया जाता है, तो वहाँ माइंस बनाई जाती हैं, कोयला, बॉक्साइट, तो उनमें इनको भर्ती किया जाने लगा। ये देखिए, ये इनकी फ़ोटो दी हुई है और बहुत कम इनको मजदूरी दी जाती थी और कई बार तो ये अंदर ही दब के मर जाते थे। एक बार 2000 लोग मर गए थे, 2000 वर्कर 1920 में। तो इस तरह से इनको बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगी ट्राइबल ग्रुप्स को। तो इसके कारण और ज़्यादा विद्रोह हुए, जैसे कोल के विद्रोह हुए थे 1831 में, संथाल लोगों ने विद्रोह किया था, रिवोल्ट किया था, बस्तर में रिवोल्ट हुआ था। इस तरह से सब जगह रिवोल्ट होने लगा। इसी रिवोल्ट में एक व्यक्ति का नाम आता है बिरसा मुंडा। ये मुंडा जनजाति थे, मुंडा ट्राइब का था और इनका जन्म 1870 में हुआ था। ये बहुत गरीब थे, ग्रू अप हुए और जैसे एक ट्राइबल व्यक्ति अपना जीवन बिताता है, इन लोगों इन, ये भी जो थे बचपन में ग्रेजिंग शीप करते थे, बांसुरी बजाते थे, लोकल अखाड़ा में डांस करते थे। उसके पिताजी बिरसा मुंडा के पिताजी को जगह जगह घूमना पड़ता था काम के लिए, तो वो अक्सर सुनते थे बिरसा अपने ट्राइब के लोगों से कि सतयुग आएगा, golden age आएगी। तो वो उसके सपने देखा करते थे बचपन में और वो चाहते थे कि ये दिखूज लोग हैं। दिखूज वो किसको मानते थे? यूरोपियन को, ट्रेडर को और मनी लेंडर को। तो वो ये चाहते थे, क्योंकि अपन अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया कि इन सब के नियमों से वो बहुत परेशान थे, तो इनसे वो मुक्ति पाने के जो एज थी उसको golden age ही मानते थे बिरसा मुंडा। तो इन्होंने लोकल मिशनरी स्कूल में उस समय पढ़ा और वहाँ जो मिशनरी स्कूल थे या क्रिश्चियन स्कूल थे उसमें उनके उपदेशों को सुना। उन्होंने देखा कि उनको कहा गया कि मुंडा यदि किंगडम ऑफ हेवन को अटेंड करना चाहते हैं तो वो क्रिश्चियन बन जाएं और अपनी बैड प्रैक्टिसेस को छोड़ दें। बिरसा मुंडा बाद में वैष्णव लोगों के संपर्क में आए और उन्होंने सैक्रेड थ्रेड पहना और वो भगवान विष्णु के भक्त हो गए और वो बहुत सारे आइडियाज़ से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए।
उन्होंने सबसे पहले अपनी ट्राइबल सोसाइटी को इन्फॉर्म रिफॉर्म करने का सोचा, क्योंकि उस समय में ट्राइबल सोसाइटी में बहुत सारी बैड प्रैक्टिसेस थी। उन्होंने अपने मुंडास को मतलब अपनी ट्राइबल जनजातियों को कहा to give up drinking liquor clean their village कि वो विलेज को क्लीन रखें और विचक्राफ्ट और सोर्सरी में बिलीव ना करें। विचक्राफ्ट माना होता काला जादू, उस समय में काला जादू बहुत चलता था, सोर्सरी बहुत चलती थी। तो इस तरह से क्या हुआ कि वो मिशनरी के अगेंस्ट भी हुए, क्योंकि उस समय में बहुत सारे क्रिश्चियंस लोग जो थे वो ट्राइबल लोगों को क्रिश्चियन बना लेते थे। तो 1895 में बिरसा ने अपने फॉलोअर्स को कहा कि वो अपने ग्लोरियस पास्ट को रिकवर करने के लिए, golden age को पाने के लिए, उन्होंने सतयुग लाने के लिए लोगों को प्रेरित किया और उन्होंने कहा कि जब मुंडा गुड लाइफ को अच्छे से रहेंगे, कंस्ट्रक्ट करेंगे एम्बैंकमेंट, नेचुरल स्प्रिंग्स को टैप करेंगे, ट्रीज़ लगाएंगे, इस तरह से उन्होंने लोगों को अच्छे अच्छे कामों के लिए प्रेरित किया और वो अपने भाई बहनों को ना मारें, ऐसा उन्होंने कहा, छोटे मोटे झगड़े ना करें। इस तरह से उन्होंने क्या किया, ट्राइबल लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा जागृति लाई, अवेयरनेस लाई। किसने? बिरसा मुंडा ने। इससे ब्रिटिश ऑफिसर्स जो थे वो उनके पॉलिटिकल एम को लेकर के बहुत ज़्यादा अंग्रेज़ लोग चिंतित हो गए बिरसा मूवमेंट को लेकर के, क्योंकि वो चाहते थे कि मिशनरीज या क्रिश्चियंस लोग जो आते हैं वो ना आए, मनी लेंडर ना आए, हिंदू लैंडलॉर्ड ना आए और मुंडा राज स्थापित हो जाए और फिर से जो है जंगलों के राजा बन जाए मुंडा लोग। जो लैंड पॉलिसीज़ थी ब्रिटिश की वो सब डिस्ट्रॉय कर रही थी। हिंदू लैंडलॉर्ड जो थे या जो मनी लेंडर थे वो गरीब बना रहे थे। तो इन सबको लेकर के क्या हुआ, उन्होंने एक मूवमेंट चलाया। किन्होंने? बिरसा मुंडा ने। उनको 1895 में गिरफ्तार कर लिया गया और दो साल के लिए जेल दे दी गई। उसके बाद फिर वो 1897 में रिलीज़ हुए। उन्होंने कई जगह विलेज में घूमा और लोगों को यात्राएं की और लोगों को जागरूक किया। उन्होंने दिक्खूस को रावण कहा कि ये ब्रिटिश जो अंग्रेज़ लोग हैं ये रावण हैं। और फिर क्या हुआ कि लोग बहुत जो है उनके अंडर में आ गए और अंग्रेज़ों के विरुद्ध जो अटैक करने लगे, जगह जगह पुलिस स्टेशन जलाने लगे, मनी लेंडर्स को भगाने लगे, ज़मींदारों को भगाने लगे और बिरसा राज के लिए उन लोगों ने वाइट फ्लैग का इस्तेमाल किया। हालांकि nine one nine zero zero nineteen hundred में बिरसा मुंडा की डेथ हो गई, लेकिन इससे क्या हुआ कि लोगों के बीच में तब तक बहुत जागृति आ चुकी थी और उन लोगों ने क्या किया कि बहुत अधिक मात्रा में प्रोटेस्ट करके कॉलोनियल रूल को दिखा दिया कि उनका भी संसार में महत्व है, उनका भी भारत में महत्व है। इस तरह से क्या हुआ, उनके बीच में जागृति आई, इसलिए बिरसा मुंडा को याद किया जाता है। और यही आपके चैप्टर का नाम था और यही Tribal dikhus के बारे में था आपके चैप्टर के बारे में। तो इस तरह से क्या हुआ कि बिरसा मुंडा के नेतृत्व में बहुत सारे आंदोलन हुए, बहुत सारी जागृति आई और हमने इस चैप्टर में पढ़ा कि किस तरह से ट्राइबल लोगों को उस अंग्रेज़ों के नियमों से परेशानी हुई और उन लोगों ने विद्रोह किया। Thank you very much for attending my class.